Hello my dear students, I welcome you all to Amazon Academy. आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक लेकर आए हैं, trick for a body slipping on a flat surface which eventually undergoes pure rolling. तो एक फ्लैट सरफेस है और उस फ्लैट सरफेस पर कोई बॉडी, कोई भी बॉडी है ना, रिंग हो सकता है, डिस्क हो सकता है, कोई भी बॉडी स्लिप कर रहा है, है ना। और सिचुएशन ये है कि it eventually undergoes pure rolling. Pure rolling वो थोड़े समय बाद करने लगता है, तो पहले स्लिप करता है और फिर थोड़े समय बाद प्योर rolling करने लगता है। अगर ये सिचुएशन है तो इस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए क्या किया जा सकता है, तो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और मजेदार ट्रिक है जिससे इस तरह की सिचुएशन को बहुत आसानी से और बहुत जल्दी देखा जा सकता है। और फाइनली जब बॉडी प्योर rolling करेगी तो उसकी क्या वेलोसिटी होगी सेंटर ऑफ मास की, उसकी क्या एंगुलर वेलोसिटी होगी, और इस पूरे प्रोसेस में जो फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा होगा, जो काइनेटिक नेचर का होगा, वो कितना वर्क डन करेगा, ये तीनों चीजों को बहुत आसानी से एक ट्रिक से लिखा जा सकता है। तो आइए फटाफट मेरे साथ इस ट्रिक को सीखिए और इस ट्रिक का, इस ट्रिक का फायदा उठाइए, बेनिफिट उठाइए। ठीक, तो सबसे पहली बात जो समझने की, जो पहला पॉइंट मैं रख रहा हूं वो ये कि अगर सरफेस रफ है, ध्यान से सुनना, अगर सरफेस रफ है और अगर मैं उस पर किसी बॉडी को किसी भी अवस्था में, किसी भी सिचुएशन में छोड़ दूं तो वो इवेंचुअली प्योर rolling करेगी ही करेगी, है ना। एक रफ सरफेस पर अगर आप किसी बॉडी को छोड़ दोगे तो वो प्योर rolling करेगी ही करेगी। ठीक, अच्छा जी, तो वो जब प्योर rolling करना शुरू करेगी, है ना, भी उस समय अगर हम सिचुएशन को देखें और समझें तो एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं जो पहली ट्रिक है, trick number one, T one जिसको मैं बोल रहा हूँ, उसको एक एग्जाम्पल के थ्रू रख रहा हूँ। तो मान लेते हैं ये एक रफ सरफेस है और इस रफ सरफेस पर कोई भी बॉडी, मान लेते हैं एक सॉलिड डिस्क जैसा है, और इसको मैंने केवल सेंटर ऑफ मास की कोई वेलोसिटी we not देके t is equal to zero moment पर इसको छोड़ दिया है। तो it is basically a solid disc. तो it is a solid disc having a mass of m and radius of r, mass m and radius r, और we not velocity देके छोड़ दिया है। ठीक है जी। <clears throat> अच्छा जी, and as per the situation after certain point of time it eventually undergoes pure rolling. तो मान लेते हैं कि किसी टी टाइम के बाद या टी टाइम पर ये प्योर rolling करना शुरू कर देती है और अब इसके सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी हो जाती है वी। और हम जानते हैं कि अगर कोई बॉडी फ्लैट सरफेस पर या रुकी हुई स्टेशनरी सरफेस पर प्योर rolling करे तो <coughs> उसका जो एंगुलर मोशन होगा, रोटेशनल मोशन होगा, उसका सेंस और वी का सेंस सिंक्रोनाइज्ड होना चाहिए, है ना भी। That means अगर we forward है तो सेंस ऑफ रोटेशन कैसा होना चाहिए, क्लॉकवाइज सेंस में होना चाहिए, so that bottom most point पर नेट वेलोसिटी बने जीरो और वी और ओमेगा में रिलेशनशिप बनेगा क्या, v is equal to r omega का रिलेशनशिप we और ओमेगा के बीच होगा। तो v is equal to r omega का रिलेशनशिप दोनों के बीच होगा। ठीक, तो ये सिचुएशन फाइनली मान लेते हैं किसी टी समय पर आ जाती है। तो मैं जो पहली ट्रिक सिखा रहा हूं जिसकी मदद से इसको बहुत आसानी से देखा जा सकता है और समझा जा सकता है, वो ट्रिक है कि <clears throat> इस पूरे स्लिपिंग के दौरान, जब ये स्लिप करेगा, इस पूरे स्लिपिंग के दौरान क्या आप समझ रहे हैं कि बॉटम मोस्ट पॉइंट पर फ्रिक्शन फोर्स लगेगा बैकवर्ड डायरेक्शन में ऐसा, जो कि लगातार लगता रहेगा पूरे समय, ये फ्रिक्शनल फोर्स ऐसे बैकवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। Are you with me? इसके अलावा बाकी जो फोर्सेस होंगे वो होगा इसका खुद का ग्रेविटेशनल फोर्स mg, और जमीन से आने वाला normal reaction single point of contact है, नॉर्मल रिएक्शन शिफ्टिंग नहीं हो सकती है, ठीक। ये सिचुएशन होगी। ऑब्वियसली एमजी और एन तो एक दूसरे को सेटिस्फाई कर ही रहे हैं, बैलेंस कर रहे हैं, क्योंकि वर्टिकल डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन सिस्टम के पास नहीं है। फ्रिक्शन ही एकमात्र फोर्स है जिसकी वजह से सब कुछ होने वाला है। तो अपन एक काम करें, अगर एक एक्सिस ग्राउंड पर एक स्टेशनरी एक्सिस है ना, ग्राउंड पर एक स्टेशनरी एक्सिस अगर इमेजिन करें तो क्या ये फ्रिक्शनल फोर्स उस एक्सिस से पास ऑन होगा? ऐसा होने की वजह से क्या फ्रिक्शनल फोर्स का टॉर्क होगा जीरो, और एमजी और एन तो बैलेंस हो ही गए हैं। हेंस क्या इस बॉडी पर लगने वाला net torque about this axis, stationary axis lying on the ground would be zero. और हम अच्छे से जानते हैं कि अगर नेट टॉर्क जीरो हो जाए तो angular momentum of the system will remain conserved. यहां से बन गई हमारी सबसे पहली trick. Hence t is equal to zero moment पर, बीच के किसी भी मोमेंट पर और फाइनल मोमेंट पर जब प्योर rolling शुरू हो गई है, इनमें से किसी भी सिचुएशन की बात करूं तो total angular momentum about this axis will remain constant. Total angular momentum about this axis will remain constant, as simple as that. तो बीच की सभी चीजों को अगर हम छोड़ दें, हम केवल इनिशियल और फाइनल सिचुएशन को देखें और दोनों के एंगुलर मोमेंटम अगर हम रिलेट कर दें तो बस खेल खत्म हो जाएगा। उसके लिए आपको एंगुलर मोमेंटम अच्छे से आना चाहिए। एंगुलर मोमेंटम बहुत ही आसान है। एक मिनट अगर एंगुलर मोमेंटम को हम समझ लें तो एंगुलर मोमेंटम की जो फंडामेंटल डेफिनेशन है that is R cross P. तो अगर कोई पार्टिकल है जिसके पास लीनियर मोमेंटम है पी, तो उसके पास एंगुलर मोमेंटम कितना है, आर क्रॉस पी। ये एक एक्सियल वेक्टर है, that means ये या तो बोर्ड के बाहर या बोर्ड के अंदर के डायरेक्शन में होगा, जिसके करस्पॉन्डिंग अगर बोर्ड के बाहर है तो रोटेशनल मोशन कैसा होगा, एंटी क्लॉकवाइज, और अगर बोर्ड के अंदर है तो रोटेशनल मोशन कैसा होगा, clockwise, right. Hence magnitude of angular momentum को हम M V into R perpendicular की तरह ले सकते हैं। ये है एक पार्टिकल का angular momentum, angular momentum of a single particle. और वहीं अगर कोई रिजिड बॉडी है जो रोटेट कर रही है अपने सेंटर ऑफ मास से पास होने वाली किसी एक्सिस के अबाउट, जैसे मान लेते हैं ये कोई बॉडी है और ये अपने सेंटर ऑफ मास से पास होने वाली एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रही है ऐसे इस प्रकार से, तो इसका जो एंगुलर मोमेंटम बनेगा that is given by I omega. That angular momentum is given by I omega. In fact I naught omega, I naught से मेरा क्या मतलब है, axis passing through centre of mass of the body. क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? हेंस अगर कोई बॉडी, अगर कोई बॉडी ट्रांसलेशन और रोटेशन दोनों कर रही है, जैसे इस केस में फाइनल जो सिचुएशन होगी इसमें ट्रांसलेशन रोटेशन दोनों हो रहा होगा, तो angular momentum centre of mass को पार्टिकल की तरह लेंगे तो एमवीआर का कंट्रीब्यूशन आएगा एंगुलर मोमेंटम में, और जो बॉडी रोटेट कर रही है उसकी वजह से आई नॉट ओमेगा का एंगुलर मोमेंटम होगा। एक छोटा सा पॉइंट है जो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको पता होगा कि जो एंगुलर मोमेंटम रोटेटिंग बॉडी का अपने सेंटर ऑफ मास वाली एक्सिस के अबाउट होता है, वही एंगुलर मोमेंटम किसी भी पैरेलल एक्सिस के अबाउट होता है। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको आता होगा। इन सब बातों को अगर हम अच्छे से समझते हैं तो initial angular momentum L initial इस बॉडी का इस एक्सिस के अबाउट तो रोटेट तो करना ही रही थी शुरू में, केवल ट्रांसलेट कर रही थी, है ना, तो कितना एम we not are, बहुत आसान है, समझ में आना चाहिए। केवल सेंटर ऑफ मास के पास जो वेलोसिटी उसकी वजह से एंगुलर मोमेंटम कितना एम we not are. और जो फाइनल सिचुएशन है, वो जो फाइनल सिचुएशन है, अच्छा एंगुलर मोमेंटम का सेंस भी देखना पड़ता है भाई, तो एम we not are ये जो वेलोसिटी है we not, इसकी वजह से इस एक्सिस के अबाउट सेंस कैसा है, क्लॉकवाइज। फाइनल जो सिचुएशन है उसमें अगर आप बात करें तो सेंटर ऑफ मास के पास वेलोसिटी है वी, तो सेंटर ऑफ मास के पास we velocity है, तो क्लॉकवाइज सेंस में एंगुलर मोमेंटम सिमिलरली बना एमवीआर।
प्लस अब चूंकि बॉडी के पास रोटेशन भी है, हेंस सेंटर ऑफ मास से पास होने वाली एक्सिस के अबाउट I not omega, और वही एंगुलर मोमेंटम इस एक्सिस के अबाउट होगा, अभी मैंने समझाया। Hence M R square by two, M R square by two is the moment of inertia of the disc, मैंने सॉलिड डिस्क ले रखा है, इनटू ओमेगा। यहां तक समझ में आना चाहिए, ठीक है जी। चूंकि प्योर rolling हो रही है इस समय, तो इस समय v और ओमेगा में क्या रिलेशनशिप है, v is equal to R omega का रिलेशनशिप है। हेंस अगर मैं इस ओमेगा की जगह सब्स्टिट्यूट कर दूं, क्या वहां से उठा के सब्स्टिट्यूट कर दूं v by are यहां पर, हेंस ये एम वी आर है, ये हो जाएगा M V R by two, और ये दोनों मिलकर हो जाएगा one plus one by two, three by two M V R. दोनों को अगर हम इक्वेट कर दें तो M and R, M and R will get cancel, hence V would be nothing but two by three of V naught. तो पहली ट्रिक टी वन क्या बता रही है कि किस तरीके से हम सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी लिख सकते हैं जब बॉडी का प्योर rolling शुरू हो जाएगा। That is trick one जो इस एक्सरसाइज में हम देख रहे हैं। हेंस क्या ट्रिक है, एक एक्सेस जो कि जमीन पर पड़ी हुई है उसके अबाउट एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन कर दो, भले ही बॉडी स्लिप होती हो उससे हमें कोई भी लेना देना नहीं है, हम फाइनल वेलोसिटीज को निकाल सकते हैं बड़े मजे से, ठीक है जी। तो ट्रिक नंबर वन हमें बता रही है कि हम कैसे final linear velocity as well as angular velocity. क्या आप मुझे ओमेगा भी बता सकते हैं? बिल्कुल बता सकते हैं। ओमेगा की वैल्यू है v by R, hence omega का वैल्यू v by are है, तो two V naught by three R, that is the angular velocity of the body when pure rolling starts. I hope you are getting. ठीक है जी, ये हो गया ट्रिक नंबर वन। अब ट्रिक नंबर टू को समझो। मान लेते हैं कोई अगर मुझसे पूछता कि यहां से यहां तक जो समय लगा, टाइम इंटरवल लगा टी, यहां टाइम था जीरो, यहां टाइम है टी, तो वो टाइम इंटरवल टी क्या है? कोई अगर मुझसे पूछे कि what is the time interval T, यहां से यहां तक जाने में समय कितना लगेगा, तो अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो फ्रिक्शनल फोर्स है इसका नेचर कैसा है, स्टैटिक या काइनेटिक? बोलो काइनेटिक। कैसा है फ्रिक्शन? काइनेटिक। क्यों? क्योंकि बॉडी स्लिप कर रही है, और अगर काइनेटिक है फ्रिक्शन और कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन है अगर म्यू, तो ये कितना हो जाएगा म्यू एन, एन कितना है M G, hence kinetic frictional force हो जाएगा mu M G. Are you with me? और क्या आप समझ रहे हैं कि बॉडी का, बॉडी पर जो फोर्स लग रहा है, जो बॉडी को डी एक्सेलरेट कर रहा है, सेंटर ऑफ मास की स्पीड को जो कम कर रहा है, वो जो फोर्स है, क्या वो केवल फ्रिक्शनल फोर्स है? हेंस फ्रिक्शनल फोर्स से जो डी एक्सेलरेशन जनरेट होगा, डी एक्सेलरेशन जनरेट होगा, वो कितना होगा? म्यू जी, है ना, जो कि कांस्टेंट होगा। हेंस क्या मैं v is equal to u plus at की इक्वेशन लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। और क्या उस इक्वेशन से मैं टाइम निकाल सकता हूं? बिल्कुल निकाल सकता हूं। तो ये है मेरी ट्रिक नंबर टू, टी टू, जिसको मैं बोल रहा हूं कि फाइनल वेलोसिटी अब अपने को नोन है, इनिशियल वेलोसिटी भी अपने को पता थी और डी एक्सेलरेशन भी हमें पता है। तो using v is equal to u plus a t, ध्यान रखना है कांस्टेंट एक्सेलरेशन में ही इस्तेमाल की जाती है ये। तो फाइनल वेलोसिटी v कितना अभी निकाला अपन ने, two by three v naught. Hence final velocity is 2 by 3 v naught is equal to initial velocity is v naught, acceleration is deceleration, so minus का साइन कितना म्यू जी इंटू टी। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि ये समझ में आया आपको, ये कैसे लिखा मैंने। एक्सेलरेशन क्या होता है, total force divided by mass, और टोटल अनबैलेंस्ड फोर्स बॉडी पर क्या है, फ्रिक्शनल फोर्स है। जो सेंटर ऑफ मास का, सेंटर ऑफ मास का जो एक्सेलरेशन बना, that is frictional force divided by mass, so this becomes mu g. ठीक है, उठा के यहाँ रख दिया। क्या हम यहाँ से टी का वैल्यू निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो mu g T, mu g T को इधर ले जाते हैं, is equal to V naught minus of two by three V naught, one minus of two by three which is V naught by three. So this is V naught by three और time t is nothing but V naught divided by three mu g. तो भाई ट्रिक नंबर टू से टाइम भी निकल आया मजे से। तो ट्रिक नंबर टू ने आपको क्या बता दिया, टाइम बता दिया। फटाफट से टाइम निकाल सकते हैं कि कितना समय लगेगा, ठीक है जी। तो इतना समय लगने वाला है, तो हम टाइम की कैलकुलेशंस कर सकते हैं, टाइम बता सकते हैं कि how much would be the time that would be elapsed. और एक तीसरी चीज और सिखा रहा हूं मैं यहीं पर, ट्रिक नंबर थ्री बोल सकते हैं उसको। तीन ट्रिक आपको सिखा रहा हूं इस पूरे प्रोसेस के दौरान। अगर कोई मुझसे ये पूछे कि फ्रिक्शनल वर्क डन कितना हुआ है, फ्रिक्शन के थ्रू हीट एनर्जी का लॉस या फ्रिक्शन के थ्रू एनर्जी का, मैकेनिकल एनर्जी का लॉस कितना हुआ है, तो क्या हम केवल इतना कर सकते हैं कि इनिशियल एनर्जी देखें, फाइनल एनर्जी देखें, इनिशियल में से फाइनल सब्ट्रैक्ट कर दें, क्या हमें वर्क डन बाय फ्रिक्शन आ जाएगा। तो तीसरा ट्रिक है जो मैं आपको सिखा रहा हूं, that is work done by friction is equal to the initial mechanical energy of the system minus the final mechanical energy of the system. Now if a body is undergoing translation and rotation both, तो उसकी जो मैकेनिकल एनर्जी है या जो टोटल एनर्जी है, कैसे भी उसको कह लो, तो क्या that total energy includes kinetic energy because of kinetic energy because of translation plus kinetic energy because of rotation. दोनों के अपने अपने फॉर्मूले हैं। Kinetic energy because of translation क्या है, हाफ एम वी स्क्वायर, और सेंटर ऑफ मास के अबाउट जो रोटेशन हो रहा है उसकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो कितनी है, half into I naught into omega का स्क्वायर, है ना। हेंस इनिशियल जो सिचुएशन थी उस इनिशियल सिचुएशन में रोटेशन तो था ही नहीं, hence initial kinetic energy, kinetic energy initial, अगर मैं यहीं पर लिखूं तो काइनेटिक एनर्जी इनिशियल क्या है, हाफ एम वी नॉट का स्क्वायर। तो kinetic energy initial is half into M into V naught का square. Agreed, this is kinetic energy initial. और काइनेटिक एनर्जी फाइनल क्या है भाई, तो काइनेटिक एनर्जी फाइनल क्या है, that is half M V square. This is because of translation of the body and rotation की वजह से half I, half into I, I is M R square by two into omega का square, and omega is V by R, so this becomes V square divided by R square, right. So R square, R square को मैंने कैंसिल आउट किया, half M V square plus one by M V square by four, right. This is the final kinetic energy. तो half M V square plus M V square by four final kinetic energy इस एग्जाम्पल में बना, ठीक है भाई। तो <clears throat> इनिशियल और फाइनल दोनों काइनेटिक एनर्जीज मैंने लिख लिया है। Hence work done by friction would be equal to the initial kinetic energy which was equal to half into m into v naught का square minus the final kinetic energy which is equal to 1 by 2 mv square plus 1 by 4 mv square. तो 1 by 2 plus 1 by 4 करो, कितना आ जाएगा, 3 by 4 आ जाएगा। 1 by 2 plus 1 by 4 would be 3 by 4. तो 3 by 4 mv square, 3 by 4 mv square. और v का वैल्यू क्या है, v का क्या वैल्यू था, v का वैल्यू था 2 by 3 v naught. क्या मैं सब्स्टिट्यूट कर दूं, तो v का वैल्यू यहां पर मैं रख दूंगा कितना, 2 by 3 V naught. V की वैल्यू को मैं सब्स्टिट्यूट कर दूंगा two by three V naught और फिर इसको सिंप्लीफाई करके क्या मैं वर्क डन बाय फ्रिक्शन की वैल्यू निकाल लूंगा। तो तीन ट्रिक मैंने आपको समझाई, फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। टी वन ट्रिक क्या कहती है? टी वन ट्रिक की मदद से क्या निकाला जा सकता है? Final linear velocity and final angular velocity after slipping ceases when pure rolling starts, है ना। और उसके लिए क्या करें, एक एक्सिस जो जमीन पर पड़ी हुई है उसके अबाउट एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन करें। That is the first thing. Second trick क्या सिखाई? टाइम कैलकुलेशंस। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सेंटर ऑफ मास की v is equal to u plus at की इक्वेशन बनाएंगे। आपने को फाइनल वेलोसिटी पता है, इनिशियल पता है, डी एक्सेलरेशन पता है, टाइम निकाल सकते हैं। और तीसरी ट्रिक, तीसरी बात जो मैंने समझाई वो ये कि कैसे work done by friction, work done by kinetic friction इस तरह के स्लिपिंग केसेस में हम निकाल सकते हैं। तो अब आ जाइए फटाफट से कुछ एग्जांपल्स देखते हैं और सीखते हैं कि कैसे हम इन चीजों को इन एग्जांपल्स में लगा सकते हैं। तो जरा पढ़ो, क्वेश्चन पढ़ो, क्या कह रहा है क्वेश्चन, जरा देखो। <clears throat> फेयरली इजी है, तो इजी क्वेश्चन है, कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, दोनों तरह के क्वेश्चंस बनते हैं, कंसेप्चुअल भी न्यूमेरिकल भी। तो ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। तो क्या कह रहा है question, which of the following correct direction of frictional force on the cylinder which is pulled is towards left. तो क्या बताना है कि फ्रिक्शनल फोर्स का डायरेक्शन किन किन एग्जांपल्स में लेफ्टवर्ड है। तो आज फर्स्ट एग्जांपल में देखो, आप फोर्स लगा रहे हो फॉरवर्ड डायरेक्शन में, क्या ये फोर्स सेंटर ऑफ मास को एक्सेलरेट, एक्सेलरेशन प्रोवाइड करेगा फॉरवर्ड डायरेक्शन में ऐसे, और क्या इस फोर्स की वजह से टॉर्क जो आएगा क्या वो एंटी क्लॉकवाइज सेंस में घुमाएगा ऐसे, है ना। हेंस सेंटर ऑफ मास का जो ट्रांसलेटरी मोशन हुआ उसके कारण इस लोअर मोस्ट पॉइंट के पास फॉरवर्ड डायरेक्शन में एक मोशन आया, और जो रोटेशनल मोशन हुआ उसकी वजह से भी लोअर मोस्ट पॉइंट पर फॉरवर्ड डायरेक्शन में मोशन आया। हेंस जो लोअर मोस्ट पॉइंट है उसके पास नेट मोशन फॉरवर्ड डायरेक्शन में आ रहा है। फ्रिक्शन किधर लगेगा? Backward, that means towards left. Hence क्या frictional force obviously relative motion को अपोज करेगा और बैकवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। हेंस ए में तो बैकवर्ड है, ठीक है जी। उसने हमसे पूछा है <clears throat> in which of the following correct direction of frictional force is towards left, तो ए में तो टुवर्ड्स लेफ्ट है, ठीक है भाई। बी में आ जाते हैं, तो ये प्लैंक है, प्लैंक के ऊपर, प्लैंक के ऊपर एक smooth rough plank which is in turn placed on a smooth surface. तो plank is placed on a smooth surface और उसके ऊपर एक सिलेंडर रखा हुआ है, और प्लैंक को हमने कोई एफ फोर्स लगाकर खींचा। तो जैसे आप प्लैंक को एफ फोर्स लगाकर खींचोगे प्लैंक एक्सेलरेट करेगा। प्लैंक के फ्रेम से अगर हम सिलेंडर को देखें, प्लैंक के फ्रेम से सिलेंडर को देखें तो प्लैंक के पास खुद का कोई एक्सेलरेशन होगा, और उसके फ्रेम से अगर हम सिलेंडर को देखें तो सिलेंडर पर क्या एक सूडो फोर्स लगेगा, किस डायरेक्शन में? बैकवर्ड डायरेक्शन में। That means किसी इंस्टेंट ऑफ टाइम पर अगर <clears throat> प्लैंक के पास ए एक्सेलरेशन है तो अब प्लैंक के फ्रेम से अगर हम सिलेंडर को देखें, सिलेंडर का अगर मास एम है तो क्या सूडो फोर्स लगेगा एम ए। क्या this is the only force which is which will try to create relative motion between the plank and the cylinder. तो क्या ये जो फोर्स है, क्या ये फोर्स सेंटर ऑफ मास पर बैकवर्ड डायरेक्शन में लगेगा जो कि सिलेंडर को पीछे की तरफ ले जाने की कोशिश करेगा? क्या हम बात को समझ पा रहे हैं, राइट? और जब शुरू होगी कहानी तो ये ट्रांसलेटरी मोशन, इस फोर्स की वजह से ट्रांसलेटरी मोशन जनरेट होगा। इस फोर्स का कोई टॉर्क नहीं है सेंटर ऑफ मास से पास होने वाली एक्सिस के about. Hence this force will not try to rotate the body, it will only translate the body. Hence bottom most point पर एक मोशन बैकवर्ड डायरेक्शन में जनरेट होगा, जिसकी वजह से प्लैंक से जो फ्रिक्शन आएगा That would be in the forward direction. Hence B में जो फ्रिक्शनल फोर्स है that is in the forward direction, that is not in the backward direction. So that is in the forward direction. Example number 3 को देखो, बहुत आसान है, एकदम इजी है। एग्जाम्पल नंबर 3 को देखो, आपने फोर्स लगाया ऐसे अपवर्ड डायरेक्शन, ठीक है। तो ये जो फोर्स है, क्या ये फोर्स एंटी क्लॉकवाइज सेंस में रोटेशनल मोशन जनरेट करवाएगा, इसका जो टॉर्क है, और ऐसा हो जाने से बॉटम मोस्ट पॉइंट के पास क्या फॉरवर्ड डायरेक्शन में एक मोशन आ सकता है, जिसको अपोज करेगा कौन, frictional force. Hence frictional force इस एग्जांपल में भी किधर लग रहा है, बैकवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है। और लास्ट एग्जांपल को देखो, <clears throat> आपने हॉरिजॉन्टली एफ फोर्स लगाकर खींचा, इस एफ फोर्स का कोई टॉर्क तो नहीं है, पर इससे ट्रांसलेटरी मोशन राइट डायरेक्शन में जनरेट हो रहा है, बॉटम मोस्ट पॉइंट भी राइट डायरेक्शन में जाने की कोशिश करेगा, तो जो फ्रिक्शनल फोर्स बॉडी पर लगेगा that would be in the backward direction, right. तो simple direction of frictional force बताना है, डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शनल फोर्स को लेते हुए हमने इस क्वेश्चन को देखा। एक दूसरा क्वेश्चन देखो, थोड़ा सा टफ, थोड़ा सा टिपिकल है, थोड़ा सा टफ है और टिपिकल IIT की फ्लेवर का है। तो कहता है कि there is a spool, I hope you understand spool, thread wound रहता है। तो there is a spool which is placed on a rough surface, on a rough horizontal surface and has inner radius of small r and outer radius of capital R. The angle theta between the applied force and the horizontal can be varied. So this angle theta can be varied. The critical angle theta for which the spool does not roll and remain stationary. The spool does not roll and remain stationary. So just imagine if the spool is not rolling, it is stationary, है ना? तो torque about any axis must be zero. If a body is stationary, then torque about any axis must be zero. Hence, if you take an axis which is passing through the bottommost point, इसको axis बना लें अगर अपन, अभी समझाया था ट्रिक वन में ग्राउंड पर पड़ी हुई एक एक्सिस है, वो बहुत इंपॉर्टेंट एक्सिस है, उसी एक्सिस की दोबारा बात हो रही है। देखो ध्यान से कैसे हम यूज कर सकते हैं उस बात को। तो अगर हम इसको एक्सिस बना लें तो क्या इस एक्सिस के अबाउट नेट टॉर्क सभी फोर्सेस का जीरो होना चाहिए। ग्रेविटेशनल फोर्स ऑब्वियसली इसी से पास करेगा इसे, नॉर्मल रिएक्शन भी जो जमीन से आ रहा है वो भी यहां से पास करेगा, केवल जो फोर्स रह गया वो है एफ। तो क्या आप समझ रहे हैं एफ फोर्स को इसी एक्सिस से पास करना चाहिए। तो F force should pass through this axis. That means F force का अगर लाइन ऑफ एक्शन को मैं स्ट्रेच करूं तो it should pass through this point. मैं थोड़ा इलेबोरेट करके थोड़ा बड़ा डायग्राम दिखाता हूं। So if this is the small वाला सिचुएशन एंड this is this, और बनाते हैं दोबारा। <clears throat> तो let us imagine ऐसा एंड let us imagine ऐसा कुछ, ठीक है। और ये सिचुएशन थी। तो जो पॉइंट मैं रख रहा हूं वो ये कि ये अगर एक्सिस ले ली जाए, इसको अगर एक्सिस की तरह देखा जाए तो जो फोर्स है that force should pass through this axis. Hence force का जो लाइन ऑफ एक्शन है that should pass through this axis. तो let us imagine अगर इस तरह से कुछ दिखाया जाए तो फोर्स का जो लाइन ऑफ एक्शन है वो इस एक्सिस से गुजरना चाहिए, है ना। तो ऐसा कुछ होना चाहिए, एक स्ट्रेट लाइन होगी, है ना। तो ये एक लगभग लगभग एक स्ट्रेट लाइन बनेगी, ये सेंटर है। Hence this is small r and this is capital R and the angle theta is this and this angle is 90 degree, right? हमें थीटा का वैल्यू चाहिए, सिंपल ज्योमेट्री का इस्तेमाल करेंगे। देखो if this is theta, this is 90 minus theta, this is 90, this becomes 90 minus theta, this angle becomes theta, right? If you look at this right angle triangle, this one, if you look at this right angle triangle, मैं अलग से अगर इसको ड्रॉ कर दूं, ये राइट एंगल ट्रायंगल को देखो तो this is small r, this is capital R, this is capital R, this is small r, this angle is 90 degree, ये रेडियल, ये tangential, and this angle is theta. Give me the value of cos theta. Cos theta is small r by capital R. So cos theta is small r by capital R. Are you with me? तो <clears throat> लास्ट एग्जांपल जो अभी सिखाया था उसको लेते हुए, suppose a solid disc having a radius capital R is put on a rough horizontal surface and is given an angular velocity omega naught. तो there is a solid disc, trick number 1 का इस्तेमाल करूंगा। तो सॉलिड डिस्क है having an angular velocity of omega naught, likewise, right? <clears throat> ऐसे रख दिया है सॉलिड डिस्क को, ऐसे रख दिया है और हमें बता देना है कि, अ, टाइम इंटरवल बिफोर वगैरह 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 सारी बातें बता दी। तो सॉलिड डिस्क को इस तरीके से रख दिया, ठीक है जी। तो जरा देखें तो it is, it is rotating in this sense. Frictional force का डायरेक्शन बताओ फटाफट, फ्रिक्शनल फोर्स किधर लगेगा? बैकवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। Hence frictional force would be in the backward direction ऐसे। हेंस क्या डिस्क पीछे की तरफ जाएगी, राइट? हेंस ये पीछे की तरफ मूव करेगी। Hence t is equal to 0 पर अगर ये यहाँ थी तो किसी t is equal to t time पर ये जो डिस्क है वो यहाँ कहीं आ गई होगी। सेंटर ऑफ मास के पास कोई वेलोसिटी होगा v और रोटेशनल वेलोसिटी होगा omega. T is equal to 0 पर डिस्क की पोजीशन ये थी और डिस्क घूम रही थी किसी ओमेगा नॉट से। ये t is equal to 0 और ये t is equal to t। पहला ट्रिक लगाकर हम ओमेगा की वैल्यू को लिखेंगे। Hence if you take an axis passing <clears throat> lying on the ground, if you take an axis which is lying on the ground somewhere here, तो conserve angular momentum about this axis initial and final. तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम केवल रोटेशन हो रहा है, hence initial angular momentum is m r square by 2 into omega naught, that is initial angular momentum, and the final angular momentum would be equal to m v r plus m r square by 2 m r square by 2 into omega. Pure rolling हो रही है तो v is equal to r omega बनेगा, तो v का वैल्यू क्या मैं r omega रख सकता हूँ? तो v का वैल्यू यहाँ मैंने r omega रखा, तो m r square omega plus m r square omega, three by two m r square omega. So this is like three by two m r square into omega और इधर m r square by two into omega naught. Hence m r square by two, m r square by two पूरा का पूरा कैंसिल हो गया। तो ओमेगा का वैल्यू कितना आ गया? Omega naught by three. Hence omega is nothing but omega naught divided by 3. Final angular velocity हमें पता चल गई, फाइनल एंगुलर वेलोसिटी पता चल गई। अब वो क्या क्या चाहता है? वो चाहता है what is the time interval before pure rolling, before pure rolling motion starts. तो what is the time interval before pure rolling motion starts? What is the initial translational velocity? 0. And what is the final translational velocity? इस मोमेंट पर ट्रांसलेशनल वेलोसिटी क्या होगी? R omega, which is r omega naught by 3. I am using v is equal to u plus at. तो final velocity which is r omega naught by 3, v is equal to u which is 0 plus acceleration which is mu g into t. Hence time is <clears throat> time is r omega naught divided by 3 mu g. R omega naught divided by 3 mu g is the time interval. Are you with me? So time t is nothing but r omega naught divided by 3 mu g.
Agreed? एक चीज हो गई। फिर distance travelled by the disc before pure rolling starts. Can I, can I write the distance travelled as s is equal to ut plus half at square? Ut is 0, है ना? So I am using the equation s is equal to ut plus half at square. So it would be equal to ut is 0 plus half acceleration is mu g into time t is r omega naught by 3 mu g. So it is like r square omega naught का square divided by 9 mu g का square. तो एक एक कटा, hence it is r square omega naught square divided by 18 mu g, which is your option number B. Third कहता है rolling motion doesn't occur. Obviously it is wrong. Rolling motion will start. And last कहता है time interval before rolling motion start is this, which is also wrong. So the right answers are A and B. I hope you understand. So likewise वो जो तीन ट्रिक हमने बात कर ली, उन तीन ट्रिक का कभी वन का, कभी टू का, कभी थ्री का, कभी वन टू कॉम्बिनेशन वगैरह वगैरह, इस तरह के कॉम्बिनेशंस का इस्तेमाल करके हम बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो सॉल्व कर सकते हैं फ्लैट सरफेस पर, जो स्लिपिंग के केसेस हैं उनको देख सकते हैं और समझ सकते हैं। तो उम्मीद कर रहा हूं कि ये बहुत आपके काम आएगी। एग्जाम में आपको एक या दो क्वेश्चन का इस ट्रिक से फायदा होगा और इसी प्रकार से ये सीरीज आप देखते रहें और इससे फायदा उठाते रहें। Thank you very much, happy learning.